हेलो दोस्तों, निफ्टी में सबसे ज्यादा वेट रखने वाली जो बैंक है, जो कंपनी है, वो है HDFC bank. Quarter two के नतीजे बहुत ही जल्द आने वाले हैं, मतलब जो जुलाई से सितंबर ये तीन महीनों के जब रिजल्ट्स आने वाले हैं October 19 को, तो उससे पहले हम प्रीव्यू करेंगे इंपॉर्टेंट चीजें जो बैंक है उनके बिजनेस के बारे में हम लोग समझने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहली चीज ये है कि ये जो रिजल्ट आने वाला है बहुत ही यूनिक और इंटरेस्टिंग आने वाला है, क्योंकि पहला रिजल्ट जो पोस्ट मर्जर के नंबर्स के साथ ये आ रहा है। नहीं तो अभी तक जो भी पिछले दो तीन क्वार्टर्स से रिजल्ट आए हैं उसमें ईयर टू ईयर जो कंपैरिजन है थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा था, तो हम लोग क्या कर रहे थे, क्वार्टर टू क्वार्टर ही कंपैरिजन कर रहे थे। इनफैक्ट इसी वीडियो में भी कुछ ऐसा ही होने वाला है, क्योंकि क्वार्टर टू क्वार्टर ही कंपैरिजन हो रहा है। जैसे आप यहां पर देखिए, फॉर एग्जाम्पल डिपॉजिट का नंबर Q1 2023 का मतलब क्या है, जून 2023 पिछले साल का, ठीक है। फिर उसके बाद मर्जर होता है जुलाई के महीने से, और उसके बाद अचानक से अलग नंबर यहां पर आ जाता है, क्योंकि ये मर्जर वाली ये बुक है, ठीक है। तो ऑलरेडी चार क्वार्टर यहां पर हो चुके हैं, तो अभी जो Q2 का नंबर आएगा, ओके, ये वाला नंबर, तो यहां पर आप देखेंगे हम कंपेयर यहां पर कम से कम कर सकते हैं, तो ये चैलेंज हमको नहीं रहेगा, ईयर टू ईयर कंपैरिजन हमको देखने को मिलेगा, ओके। अब डिपॉजिट का नंबर की बात करते हैं तो 4.6% क्वार्टरली ग्रोथ हुआ है। तो जो भी अभी हम लोग के पास डेटा है क्वार्टरली डेटा ही है, तो क्वार्टरली डेटा के साथ ही हम लोग बात करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आप एडवांसेस या लोन ग्रोथ की बात करेंगे तो बहुत ज्यादा लोन ग्रोथ नहीं हुआ है। अगेन क्वार्टरली हम यहां पर देख रहे हैं Q4 से Q1, मतलब मार्च से लेकर जून क्वार्टर तक का 0.8% का जो ग्रोथ है लोन का हमको देखने को मिला है। बुक किस तरीके से है तो ओवरऑल मर्जर या पोस्ट मर्जर या प्री मर्जर बहुत डिफरेंस नहीं मिला है। जैसे आप देखेंगे रिटेल 83% बुक थी, जो अभी भी आप देखेंगे 83-84% बुक ही है, जो बैंक का भी हमेशा से स्ट्रेटेजी रहा है और फोकस रहा है कि रिटेल में ज्यादा से ज्यादा लोन जानी चाहिए, ठीक है। अब कासा रेशियो की बात करेंगे तो कासा रेशियो में हमको इंपैक्ट देखने को मिला है। प्री मर्जर 42% हमने देखा था, अभी ये घट के 36%, इनफैक्ट Q1 Q भी 38 से 36 हो गया है। अब कासा रेशियो ये बढ़े, यही एक एक्सपेक्टेशन रहनी चाहिए। बैंक का ब्रांच नेटवर्क की अगर हम बात करें, यहां पर उन्होंने बहुत काम किया है। अगर आप मर्जर से पहले देखेंगे 7860 जो ब्रांचेस हैं उनका नेटवर्क था, अभी ये 8851 है। यहां हमको बहुत ग्रोथ देखने को मिला है। और HDFC bank कुछ बैंक में से ऐसा है जो बहुत ज्यादा जो फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन पर काम कर रहा है, आजकल डिस्ट्रीब्यूशन जो डिजिटल है उस पर बहुत ज्यादा काम होता है, हम देखते हैं, तो HDFC का भी फोकस है, लेकिन वो फिजिकल पर भी उतना ही फोकस दे रहे हैं दोस्तों। कस्टमर बेस देखेंगे अगेन आप प्री मर्जर देखेंगे तो 85 मिलियन था, अभी 95.1 मिलियन है, क्योंकि मर्ज बुक है तो जो HDFC, जो पुराना HDFC limited था वहां से भी कुछ कस्टमर्स आए हैं। नेट इंटरेस्ट इनकम 29,800 करोड़ के आसपास है और ये क्वार्टर फोर में 29,100 करोड़ के आसपास थी, तो थोड़ा सा नेट इंटरेस्ट इनकम बढ़ा है। अब मार्जिन को समझिए, बहुत जरूरी है बैंक्स के केस में। आप देखिए हिस्टोरिकली HDFC bank को हाई मार्जिन मिले हैं। हिस्टोरिकली HDFC bank को हाई मार्जिन वाला बैंक माना जाता था। इनफैक्ट आप जो देख रहे हैं प्री मर्जर का नंबर आप 4.1 परसेंट देख रहे हैं, लेकिन आप कुछ साल पहले का अगर डेटा देखेंगे तो 4.4, 4.5 का भी आपको एनआईएम देखने को मिलेगा। अब जब मर्जर होता है तो एक और बुक उनके साथ जो बैंक के साथ यहाँ पर जुड़ती है तो जो मार्जिन्स हैं वो घट जाते हैं, 3.4 के आसपास हो जाते हैं। लेकिन हम देख रहे हैं क्वार्टर फोर से क्वार्टर वन जो मार्जिन्स हैं थ्री बीपीएस बहुत ज्यादा ऐसे देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन हम बात कर रहे हैं एक बहुत बड़ी बैंक की, तो उसके हिसाब से थ्री बीपीएस भी एक पॉजिटिव इंपैक्ट यहाँ पर हो जाता है। अभी आप पोस्ट मर्जर देखेंगे एनआईएम थोड़ा सा इंक्रीज हो रहा है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज रहेगी। एनआईएम का अब किस तरीके से फाइनल नंबर्स आते हैं, ये बढ़ा तो ये बिल्कुल बिजनेस के लिए और अच्छा हो जाएगा। ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए, अच्छी बात क्या रही है कि प्री मर्जर पोस्ट मर्जर जो एसेट क्वालिटी है हमें हमको बहुत डिफरेंस नहीं देखने को मिला है, बहुत ही कांस्टेंट है। जैसे आप देखेंगे 1.3 का ग्रॉस एनपीए है और नेट एनपीए भी 0.4 परसेंट के आसपास में है। और ये HDFC bank की जहां तक बात हम करते हैं कंसिस्टेंसी की बहुत ज्यादा बात होती है। लंबे समय से ग्रॉस एनपीए उनका कम ही रहा है। बहुत सारी अभी बैंक्स का आपको एनपीए कम होता हुआ नजर में आ रहा होगा, लेकिन कुछ प्राइवेट बैंक्स इवन कुछ पीएसयू बैंक जो है उनकी बुक्स अगर आप देखेंगे खासकर 2018, 19, 20 के पीरियड में, तो एनपीए का चैलेंज उनको बहुत ज्यादा देखने को मिला था। लेकिन HDFC bank को उस समय में भी एनपीए का चैलेंज नहीं था, एक स्टेबल एनपीए मतलब जो रेंज आप देख रहे हैं इसी रेंज के आसपास देखने को मिलता था। तो स्टेबिलिटी रही है और अभी भी स्टेबिलिटी देखने को मिल रही है। Stand alone profit after tax आप देखेंगे थोड़ा सा क्यू वन को जो है थोड़ा सा कम हुआ है 16,200 करोड़ के आसपास। अब मर्जर है तो ईपीएस हमको ज्यादा आइडिया देता है, ईपीएस आप देखेंगे सेम देखने को मिल रहा है। तो जो प्रॉफिट्स हैं ऐसे आप देखेंगे कि मर्जर की बुक के बाद में प्रॉफिट ये बढ़े हुए हैं, लेकिन ईपीएस से क्योंकि यहाँ नए शेयर भी यहाँ ऐड हुए हैं तो ईपीएस कांस्टेंट हमको देखने को मिला। अब Q2 के जब रिजल्ट आएंगे हमको और ज्यादा क्लैरिटी यहाँ पर देखने को मिलेगी दोस्तों। अब बात करते हैं किस तरीके का वैल्यूएशन है। तो प्राइस टू बुक्स की हम लोग यहाँ पर बात करेंगे तो प्राइस टू बुक के हिसाब से थ्री का प्राइस टू बुक हमको देखने को मिल रहा है। ये स्क्रीनर का अगर मैं डेटा देखता हूं तो हिस्टोरिकली 3.6 का हमको देखने को मिला है। 10 ईयर का अगर हम डेटा देखेंगे 4.2, एक टाइम ऐसा भी था, आप जैसे देखिए 2016-17 में बहुत सारी बैंक को हाई प्राइस टू बुक मिलता नहीं था, HDFC bank को मिलता था क्योंकि एनआईएम ज्यादा होते थे, ग्रोथ उनका बहुत ही स्ट्रांग होता था। तो अभी इन सब जगह में थोड़ा सा चैलेंजेस देखने को मिले हैं। तो 5.2 आप देखिए किसी पीरियड में नीचे में भी नीचे 4 का प्राइस टू बुक देखने को मिलता था, लेकिन अभी आप देखेंगे कि वैल्यूएशन उनका कम हमको देखने को मिल रहा है। लेकिन यस, हमको जो बिजनेस है उनका भी ग्रोथ का चैलेंजेस भी देखने को मिल रहा है। अब Q2 के जो नंबर्स हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे, इंटरेस्टिंग होंगे, जहां हमको और ज्यादा क्लैरिटी पता चलेगी। तो बिजनेस में लास्ट में क्या चीजें हैं, एसेट क्वालिटी स्टेबल है, मतलब जो ग्रॉस एनपीए नेट एनपीए जो है मर्जर के बाद भी हमको स्टेबल देखने को मिले हैं। लोन ग्रोथ और डिपॉजिट ग्रोथ, जो बैंक की जो स्पीड पहले थी उसके हिसाब से थोड़ा स्लोअर ग्रोथ हमको Q1 में देखने को मिला है। एनआईएम बहुत डाउन हुआ है प्री मर्जर और पोस्ट मर्जर, और देखिए वो बहुत हद तक एक्सपेक्टेड भी था क्योंकि एक नई बुक साथ में जुड़ रही है। लेकिन एनआईएम रिकवरी और उसके जो सिग्नल्स हैं वो इंपॉर्टेंट चीज देखने की रहेगी जब भी रिजल्ट्स आएंगे October 19 को। दोस्तों सब्सक्राइब करके रखिएगा early financial AZadi। मुझे उम्मीद है इस वीडियो से आपको वैल्यू मिली होगी, आपको बिजनेस के बारे में और ज्यादा आइडिया आया होगा। आपके कीमती समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।